Doctor Baba Saheb Ambedkar open university.
नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, doctor Baba Saheb Ambedkar open university के चैतन्य स्टूडियो में मैं डॉक्टर दिनेश किशोरी आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। विद्यार्थी मित्रों, आज हम हिंदी में मुख्य तथा गौण हिंदी की चर्चा करने वाले हैं। हिंदी में हम द्वितीय प्रश्न पत्र पढ़ने वाले हैं। तो द्वितीय प्रश्न पत्र में सबसे पहले आपको मुख्य रूप से आज कौन से टॉपिक की हम चर्चा करने वाले हैं यह मैं जानकारी आपको बता देता हूं। तो आज हम देखेंगे द्वितीय प्रश्न पत्र। प्रश्न पत्र का नाम है हिंदी कविताएं और खंड चार है छायावादोत्तर काल। छायावादोत्तर काल में हम इकाई दो नागार्जुन अकाल और उसके बाद पाठ, व्याख्या एवं विश्लेषण की चर्चा करेंगे। अब ये पढ़ने से पहले, इसकी चर्चा करने से पहले मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ कि हिंदी साहित्य में नागार्जुन है वो किस काल में, किस युग में आते हैं, तो उसकी थोड़ी सी जानकारी प्राप्त कर लेना आवश्यक है। तो यहाँ मैंने बता दिया कि खंड चार, खंड चार में नाम मैंने दिया है कि छायावादोत्तर काल। छायावाद के बाद छायावादोत्तर काल आता है। तो छायावादोत्तर काल में नागार्जुन आ, आ, आता है। नागार्जुन ने ये अपनी सारी कविताएं लिखी है। तो इकाई दो में नागार्जुन द्वारा लिखित कविता है अकाल और उसके बाद। इस कविता का हम पाठ, व्याख्या और विश्लेषण करेंगे। तो इसमें हम कौन-कौन सी जानकारी प्राप्त कर लेंगे, क्या पढ़ेंगे, क्या आवश्यक है। तो सबसे पहले हमें आवश्यक है कि कोई भी लेखक, कोई भी कवि, उसका व्यक्तित्व और कृतित्व, ये दोनों की जानकारी हमारे पास होनी अनिवार्य है। कोई भी लेखक हो, उसके व्यक्तित्व और कृतित्व की कहीं भी आप देखेंगे तो जानकारी रहती है और होना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि नागार्जुन का जो व्यक्तित्व वो किस प्रकार का है, उनका जन्म कहाँ हुआ है, माता-पिता का नाम क्या है और उन्होंने किस प्रकार की कविताएं लिखी हैं और उन्होंने कहाँ-कहाँ अपना अध्ययन अध्यापन किया है। तो ये सब हम इकाई दो में करेंगे। लेकिन इससे पहले नागार्जुन का व्यक्तित्व, व्यक्तित्व यानी कि लेखक के, कवि के जन्म से लेकर मृत्यु तक की उनके जो गुण हैं, उनके दोष हैं, उनकी अच्छाई है, उनकी बुराई है, जो भी है, इन सारी चीज़ों को हम व्यक्तित्व में देखते हैं और वही उनका व्यक्तित्व है। और व्यक्तित्व की छाप हम उनकी कविताएँ, उनके नाटक है, चाहे उनके उपन्यास है, उनकी कहानी है, उनमें हम देख सकते हैं। तो यहाँ मैं अब थोड़ा सा नागार्जुन का व्यक्तित्व बताता हूँ। तो मुद्दा हमारा है कि नागार्जुन का व्यक्तित्व यानी कि उनका जन्म कहाँ हुआ। तो नागार्जुन का जन्म 30 जून को हुआ। उनकी मैं आपको थोड़ी संक्षेप में जानकारी बताता हूँ कि नागार्जुन का जो व्यक्तित्व है वह 30 जून 1911 और उनका निधन है 5 नवंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे मधुबनी दरभंगा जिले के सतलखा गांव में वो जन्मे थे। नागार्जुन का नाम यात्री उनका उपनाम था। उनका असली नाम यानी कि वास्तविक नाम वैद्यनाथ मिश्र था। उनके पिताश्री गोकुल मिश्र तरौनी गांव के एक किसान थे और खेती के अलावा पुरोहिती आदि के सिलसिले में आसपास के इलाकों में आया जाया करते थे। इसीलिए उनके जीवन पर, उनके व्यक्तित्व पर उनकी छाप पड़ी है। उनकी आरंभिक शिक्षा तौरानी के स्थानीय संस्कृत विद्यालय से प्रारंभ हुई और फिर उच्च शिक्षा प्राप्ति के लिए नागार्जुन वाराणसी और कलकत्ता में अध्ययन करते रहे। धुम्मकड़ प्रवृत्ति के कारण 1930 से लेकर 1940 तक अधिकतर समय नागार्जुन विदेश की यात्राएं करते रहे। अध्यापक की स्थायी नौकरी उन्होंने उत्तर प्रदेश के सहारनपुर शहर में की। बौद्ध धर्म के प्रति रुझान के कारण श्रीलंका में बौद्ध धर्म के ग्रंथों का उन्होंने अध्ययन किया। अपने जीवन में उन्होंने यही अध्ययन आगे बढ़ाया। 1936 में सांस्कृतिक के संरक्षण में श्रीलंका गए। यहाँ पर उन्होंने लेनिन और मार्क्सवाद की दार्शनिक विचारधारा को बड़ी सिद्धता से पढ़ा। सन 1938 में भारत वापस आए और किसान नेता सहजानंद सरस्वती द्वारा संचालित किसान के साथ सक्रिय रूप से जुड़ गए।
सन 1940 और 1942 में नागार्जुन बिहार के किसान, किसानों आंदोलन में भाग लेने के कारण अंग्रेजी हुकूमत ने उन्हें जेल भेजा। सन 1975 और 77 में जयप्रकाश नारायण के आंदोलन से जुड़ने के कारण इमरजेंसी के समय 11 महीने तक जेल में रहे। इस प्रकार नागार्जुन ने अपना पूरा जीवन है, उनका जो व्यक्तित्व है, वह आरंभ से लेकर अंत तक साहित्य में जुड़े रहे और जुड़, जुड़े रहने के साथ-साथ इन सारे संघर्षों को उन्होंने सामना किया। उन्होंने गरीब, किसान और भी अलग प्रकार के लोगों के साथ मिलकर काम किया और वही काम उनकी कविताओं में, वही संघर्ष, वही गरीबी, वही सब बातें उन्होंने अपने कविता में एक संदेशा के रूप में हमारे सामने प्रकट किया है। तो यहाँ हम ये नागार्जुन का व्यक्तित्व की चर्चा करने के बाद नागार्जुन का कृतित्व देखेंगे। तो विद्यार्थी मित्रों, हम कृतित्व में हम क्या देखेंगे, कौन सी चर्चा करेंगे, उसका मैं थोड़ा सा बता देता हूँ कि हम कृतित्व किसको कहते हैं। तो कोई भी लेखक, कोई भी रचनाकार आरंभ से लेकर अंत तक जब से वो अपना साहित्य सर्जन करता है, जब से अपनी रचना वो लिखने का आरंभ करता है, तब से लेकर उनके निधन तक अथवा तो जहाँ तक वह अपनी लेखनी चलाना चाहते हैं, तब तक जो भी रचनाएं लिखते हैं उनको हम कृतित्व अथवा तो उस लेखक द्वारा लिखित रचनाओं कहेंगे। तो हमारा मुद्दा है कि नागार्जुन का कृतित्व। तो यहाँ हम देखेंगे कि नागार्जुन ने कौन सी कृतियाँ, कौन सी रचनाएं अपने जीवन में अथवा तो हिंदी साहित्य में लिखी है। तो इस मुद्दे में मैं बताता हूँ कि नागार्जुन ने सबसे पहले लेखनी का आरंभ मैथिली, संस्कृत और हिंदी में काव्य रचना के अलावा उन्होंने उपन्यास, कहानी, निबंध भी लिखे हैं और कुछ अनुवाद भी किए हैं। सिर्फ नागार्जुन ने कविता ही नहीं लिखी है, उनकी प्रकाशित काव्य रचनाएं मैं निम्नलिखित या बताता हूँ शॉर्ट में। हिंदी काव्य रचनाएं, उन्होंने जो रचनाएं लिखी है वह है शपथ, वह 1948 में प्रकाशित हुई है। चनाचोर गरम, दूसरी रचना उनकी है युगधारा, खून और शोले, प्रेत का बयान, शतरंगी पंखों वाली, प्यासी पथराई आंखें, और रचना है उनकी, अब तो बंद करो हे देवी, तालाब की मछलियाँ, चंदना। और नेक्स्ट रचना है उनकी, तुमने कहा था, हजार हजार बाहों वाली, पुरानी जूतियों का कोरस, रत्न गर्भ, ऐसे भी हम क्या, ऐसे भी तुम क्या। और भी उन्होंने रचना लिखी है, आखिर क्या कह दिया मैंने, अपने खेत में खिचड़ी विप्लव देखा हमने, इस गुबार की छाया में, ओम मंत्र, भूल जाओ पुराने सपने आदि कविता संग्रह है। ये उनके द्वारा लिखित कविता संग्रह है। उन कविता संग्रह में अलग अलग प्रकार की कविता समाविष्ट है। अब मैं बताता हूँ कि उपन्यास, उन्होंने उपन्यास क्षेत्र में भी काम किया है। तो रतिनाथ की चाची ये उपन्यास लिखा है, बलचनमा, बाबा बटेश्वर नाथ, दुख मोचन, इमरतिया, उग्र तारा, कुंभी पाक, जमनिया के बाबा में, आसमान में चाँद तारे, पारो, नई पौध आदि मैथिली एवं हिंदी उपन्यास है। इन्होंने हिंदी उपन्यास के अलावा कहानी संग्रह भी लिखे हैं, आसमान में चंदा तेरे। इसके अलावा निबंध संग्रह भी लिखे हैं। निबंध संग्रह में उस निबंध संग्रह का नाम है अन्नहीनम क्रिय आनाम। अन्नहीनम क्रिय आनाम यह उन्नीस सौ तिरासी में प्रकाशित निबंध संग्रह है। तो नागार्जुन ने अपने हिंदी साहित्य में कविताएँ, उपन्यास, कहानी, निबंध संग्रह ये सभी प्रकार की रचनाएँ लिखी है। उन रचनाओं में उन्होंने भारतीय जीवन के सभी मनुष्य की गरीबी और संघर्ष को उन्होंने प्रकट किया है। उनके साहित्य में हमें गरीबी और संघर्ष ही दिखाई देता है। भारतीय साहित्य, भारतीय जो लोग हैं, जो उनकी जीने की जो पद्धति है, उनको उन्होंने अपने साहित्य में रखा है। उन्होंने बाल साहित्य भी लिखा है। बाल साहित्य में कथा मंजरी भाग एक और दो, मर्यादा पुरुषोत्तम, विद्यापति की कहानियाँ, बाल साहित्य, चित्रा, पत्रहीन नग्न गाछ जो मैथिली भाषा में लिखित है, नवतुरिया जो भी मैथिली उपन्यास है। नागार्जुन ने अनुवाद भी किए हैं। अनुवाद के क्षेत्र में मेघदूत, गीत गोविंद, विद्यापति की पदावली, मैं मिलिट्री का पुराना घोड़ा, बांग्ला से हिंदी अनुवाद। उसके बाद मैथिली शरण गुप्त को पुरस्कार भी प्राप्त हुए हैं। पुरस्कार पुरस्कार के क्षेत्र में नागार्जुन को सन 1968 में अकादमी पुरस्कार से मैथिली रचना पत्रहीन गाछ के लिए नवाजा गया। उन्हें सन उन्नीस सौ चौरानवे में साहित्य अकादमी फेलो के रूप में नामांकित कर सम्मानित भी किया गया। उत्तर प्रदेश सरकार ने भारत भारती पुरस्कार से अलंकृत किया। इस प्रकार पुरस्कार के क्षेत्र में मैथिली चरण गुप्त को मध्य प्रदेश से मैथिली प्रसाद पुरस्कार प्राप्त हुआ। तो बिहार सरकार से राजेंद्र प्रसाद पुरस्कार तथा दिल्ली की साहित्य अकादमी ने शिखर सम्मान से विभूषित किया। इस प्रकार हिंदी साहित्य के क्षेत्र में नागार्जुन को अलग अलग प्रकार के पुरस्कार प्राप्त हुए। अब हम देखते हैं नागार्जुन द्वारा लिखित कविता अकाल और उसके बाद का पाठ, व्याख्या एवं विश्लेषण। तो सबसे पहले मैं बताता हूँ कि नागार्जुन द्वारा लिखित जो कविता है अकाल और उसके बाद जो मूल कविता है उनका मैं पाठ यानी कि मूल जो पंक्तियाँ हैं उस पंक्तियों को बताता हूँ। तो सबसे जो पहली पंक्ति है, कई दिनों तक चूल्हा रोया चक्की रही उदास। पहली पंक्ति है कि कई दिनों तक चूल्हा रोया चक्की रही उदास। दूसरी पंक्ति है, कई दिनों तक कानी कुतिया सोई उसके पास। कई दिनों तक कानी कुतिया सोई उसके पास। नेक्स्ट पंक्ति है, कई दिनों तक लगी भीत पर छिपकलियों की गश्त। नेक्स्ट पंक्ति है हमारी कि कई दिनों तक लगी भीत पर छिपकलियों की गश्त। आगे कवि ने पंक्तियों में कहा है कि कई दिनों तक चूहों की भी हालत रही शिकस्त। इस प्रकार इन्होंने ये चार पंक्तियाँ लिखी। उसके बाद चार पंक्तियों में उन्होंने अलग प्रकार का वर्णन किया है कि दाने आए घर के अंदर बहुत दिनों के बाद, धुआँ उठा आँगन से ऊपर बहुत दिनों के बाद। और तीसरी पंक्ति है उनकी, चमक उठी घर भर की आँखें बहुत दिनों के बाद। और लास्ट पंक्ति उन्होंने बताया है कि कौओं ने खुजलाई पाखें बहुत दिनों के बाद।
यहाँ कवि ने अकाल और उसके बाद कविता में सिर्फ आठ पंक्तियों की कविता लिखी है, लेकिन आठ पंक्तियों में उन्होंने इस प्रकार का वर्णन किया है कि किस प्रकार हमारे भारत देश में अथवा तो हमारे यहाँ अकाल पड़ता है और अकाल पड़ने के बाद की मनुष्य की स्थिति किस प्रकार हो जाती है और अकाल समाप्त हो जाने के बाद जब हमारे प्रक्रिया जिस प्रकार चलती रहती है उसी प्रकार की हो जाती है, तब की स्थिति का नागार्जुन ने इस कविता में वर्णन किया है कि अकाल अकाल हम जानते हैं कि अकाल और उसके बाद, यानी ये कविता ही हमें बता देती है कि अकाल है और अकाल पड़ने के बाद, अकाल होने के बाद मनुष्य का जनजीवन, पशु का जनजीवन और जो पृथ्वी पर रहने वाले सारे जीव जो है, पशु हो या पक्षी हो, सभी के लिए अपने खाने पीने के लिए और अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए सारे रास्ते बंद हो जाते हैं और वो एक खाने के एक दाने के दाने के लिए तड़पने लगते हैं और पानी के लिए भी तड़पने लगते हैं। तो ये सारी गरीबी और ये सारी स्थिति का यथार्थ चित्रण नागार्जुन ने अपनी कविता अकाल और उसके बाद में किया है। लेखक की ये अपनी यथार्थ वास्तविक अनुभूति है और उसी अनुभूति को लेखक ने अपने लेखनी के माध्यम से, अपने विचारों के माध्यम से अभिव्यक्त किया है। यह कविता हमें एक इस प्रकार की प्रेरणा देती है कि मनुष्य को ऐसे समय में किस प्रकार अपनी आस्था बनाए रखना चाहिए, अपने जीवन जीने के लिए, आगे बढ़ने के लिए पशु पक्षी को भी किस प्रकार आगे बढ़ना चाहिए अथवा तो सोचना चाहिए कि किस प्रकार हम हमारे जीवन को संघर्षमय बनाते हुए आगे बढ़ सकते हैं। यही संदेशा नागार्जुन ने अपनी इस कविता में अभिव्यक्त किया है। प्रस्तुत कविता, ये कविता अकाल और उसके बाद सिर्फ आठ पंक्ति में लेखक ने लिखी है और आठ पंक्तियों के द्वारा नागार्जुन ने बहुत सारा मनुष्य के जीवन का के दिया है। आगे लेखक ने कहा है कि इस कविता में, अकाल और बाद कविता में कवि ने गरीब, बेबस व्यक्तियों के जीवन में व्याप्त जो भूखमरी है, उस भूखमरी का चित्रण किया है कि किस प्रकार एक भूखमरी से तड़पते हुए व्यक्ति आगे बढ़ते हैं अथवा तो किस प्रकार चिंता में रहते हैं, ये सारा वर्णन इस कविता में नागार्जुन ने किया है कि उससे उभरने का चित्र उन्होंने इस कविता में अंकित किया है। कवि ये सारी बातें अपने कविता के द्वारा पेश करते हैं। उन्होंने वही पंक्ति है कि कई दिनों तक चूल्हा रोया, चक्की रही उदास। इस पंक्ति के द्वारा ही आप समझ सकते हैं कि कई दिनों तक चूल्हा रोया, अपना चूल्हा है वो कई दिनों तक जलते नहीं है, तो हम कह सकते हैं कि क्या परिस्थिति है, क्या आपत्ति है। और आगे नागार्जुन ने कहा है कि चक्की रही उदास, हमारे घर में जो चक्की है वह उदास रहना यानी कि बंद रहती है। तो इस एक ही पंक्ति में नागार्जुन ने कहा है कि कई दिनों तक चूल्हा, और दूसरी बात उन्होंने चक्की उदास रहने की बात की है। तो ये जो हमारी है जो स्थिति है वो गरीब की अथवा तो बिल्कुल अकाल पड़ने के बाद की स्थिति में किस प्रकार हम हमारा जीवन यापन करते हैं उसका उन्होंने वर्णन किया है। आगे उन्होंने कहा है कि कई दिनों तक कानी कुतिया सोई उसके पास। कवि इस पंक्ति में कहता है कि लंबे समय तक कानी कुतिया यानी कि हमारे घर में रहने वाले जो कुतिया हैं वो बिल्कुल बिना खाए उनके पास सोई रहती है, तो उनका उन्होंने वर्णन किया है इस पंक्ति में। आगे की पंक्तियों में उन्होंने कहा है कि कई दिनों तक लगी भीत पर छिपकलियाँ की घास, यानी कि नागार्जुन कहता है कि लंबे समय तक हमारा जो घर है, घर के छत पर जो छिपकलियाँ हैं वो हमारे जो रोजिंद जो जीवन है उसमें जिस प्रकार आते रहते उस प्रकार अकाल पड़ने के बाद वो नहीं आते। उनकी जो जो लाइनी जो लगी है बिल्कुल वो वहाँ ठहर जाती है, उसका बात उन्होंने इस पंक्ति में किया है। आगे की पंक्ति में उन्होंने कहा है कि कई दिनों तक चूहा की भी हालत रही शिकस्त, यानी कि चूहा है वह भी एक दाने के लिए, अनाज के लिए तड़पते हैं। कवि कहता है कि अकाल पड़ने पर कई दिनों तक चूल्हा रोया, चक्की उदास रही, अर्थात फसलें, चूल्हे, चक्की, छिपकली, चूहे जैसे निर्जीव पदार्थ और मानवेतर प्राणी द्वारा चार पंक्तियों में अकाल के बाद की स्थिति का नागार्जुन ने वर्णन किया है कि अकाल पड़ने के बाद जो मनुष्य हैं अथवा तो जो मानवेतर जो प्राणी है किस प्रकार एक पानी के लिए, एक दाने के लिए तड़पते हैं, यही स्थिति इन चार पंक्तियों में नागार्जुन ने बताया है। आगे की पंक्ति में उन्होंने और बातें बताई है कि अकाल समाप्त हो जाने के बाद किस प्रकार अपने मनुष्य के जीवन में खुशहाली आ जाती है तो उस खुशहाली का भी उन्होंने वर्णन किया है कि अकाल के बाद परिवार में आने वाली खुशी बारीकी से चित्रित की है लेखक ने। पूरी कविता में दो विरोधी स्थितियों की बात उन्होंने की है और संवेदना की टकराहट भी उन्होंने की है। प्रथम चार पंक्तियों में करुणापरक संवेदना उभारती है, उभारा है उन्होंने, और बाकी पंक्तियों में उस करुणा के ऊपर खुशी बनकर छा जाती है। इस प्रकार नागार्जुन ने यहाँ भारतीय राजनीति और अर्थव्यवस्था दोनों की विफलता को मूर्त रूप से यहाँ चित्रित किया है। नागार्जुन द्वारा लिखित अकाल और उसके बाद कविता एक हमारे जीवन की एक यथार्थ, एक सच्चाई की अनुभूति को लेकर लिखी गई है। इस कविता के द्वारा हम सभी मनुष्य अथवा तो मानवेतर यानी कि पशु जो प्राणी जो है उनको भी बोध मिलता है कि सारी पृथ्वी लोक पर जिस प्रकार अकाल आ जाता है तो अकाल के समय में किस प्रकार हमें सामना करना पड़ता है, कौन-कौन सा संघर्ष आ जाता है, यही स्थिति इस कविता में प्रकट की है लेखक ने। और दूसरी बात उन्होंने यह भी बताई है कि अकाल हो जाने के बाद कौवे है, पशु पक्षी है अथवा तो जो मनुष्य हैं उनके जीवन में खुशी का माहौल अथवा तो खुशहाली आ जाती है। तो अकाल और उसके बाद कविता में नागार्जुन ने इन आठ पंक्तियों में, चार पंक्तियों में उन्होंने करुणा परक दृष्टि डाली है अथवा तो करुणा के प्रकार की बात की है। और नेक्स्ट जो चार पंक्तियाँ हैं उन पंक्तियों में नागार्जुन ने अकाल समाप्त हो जाने के बाद हमारे जीवन में जो स्थिति यानी कि जो जीवन में जो नया मोड़ आता है और उस नए मोड़ में किस प्रकार हम सुबह से लेकर शाम तक पानी के लिए, खाने के लिए अथवा तो जो हमारा चूल्हा है वो कंटिन्यूज जिस प्रकार हमारा चलता है उसी प्रकार चलने लगते हैं। तो यही स्थिति देखकर मनुष्य अपने जीवन में एक खुशहाली से भर जाते हैं और जो कौवा है अथवा जो पशु पंक्षी पक्षी है वह भी अपने जो गति, जो उनकी प्रक्रिया है वह प्रक्रिया करने लगते हैं। कौवा जो अपने पांख है, जो पंख है वो फैलाने लगते हैं और एक दाने के लिए अपने एक जगह से दूसरी जगह जाने लगते हैं। और जो कानी कुतियाँ हैं, फिर जो छिपकलियाँ की बात जो कवि ने की है वह भी एक जो अपने खाने की अपनी स्थिति के लिए अथवा तो अपने भूख के लिए आगे चलने लगते हैं। तो नागार्जुन ने अपने इस कविता के द्वारा गरीबी और गरीबी में किस प्रकार व्यक्ति सामना करते हुए आगे बढ़ते हैं, इसी स्थिति का उन्होंने वर्णन किया है। तो छायावादोत्तर काल के काल में नागार्जुन ने, नागार्जुन ही एक ऐसे कवि है, उन्होंने इस कविता को एक नए ढंग से, एक नए विचार के द्वारा हिंदी साहित्य में एक श्रेष्ठ प्रेरणा के रूप में इस कविता को अभिव्यक्त किया है। इस कविता के द्वारा सभी व्यक्ति, श्रोता एक प्रेरणा, एक मार्गदर्शन प्राप्त कर सकते हैं कि ऐसी स्थिति में, अकाल की स्थिति में किस प्रकार हम आगे बढ़ सकते हैं अथवा तो हमारे जीवन में नया मोड़ ला सकते हैं अथवा तो लोग को के द्वारा हम जो बातें सुनते हैं उन बातों को किस प्रकार हम अनुभव करके आगे बढ़ सकते हैं, ये सारा का सारा बोध इस कविता में हम प्राप्त कर सकते हैं। तो विद्यार्थी मित्रों, प्रश्न पत्र दो में खंड जो चार है छायावादोत्तर काल इकाई दो में आपने ये प्राप्त कर लिया होगा कि इकाई दो में नागार्जुन अकाल और उसके बाद कविता का पाठ एवं उसका विश्लेषण हमने किया। तो इस कविता में हम समझ सकते हैं कि लेखक ने हमें क्या संदेशा दिया है अथवा तो इस कविता के द्वारा हमें क्या भावबोध मिलता है, यही हमें इस कविता में समझना है। और समझने के बाद हम ये अनुभव भी कर सकते हैं अथवा तो हम विचार कर सकते हैं कि इस कविता में एक बड़े प्रश्न हम सोच सकते हैं कि अकाल और उसके बाद कविता का भावबोध अपने शब्दों में लिखिए अथवा तो अकाल और उसके बाद कविता का केंद्रीय विषय अथवा तो केंद्रीय विचार प्रकट कीजिए अथवा तो अभिव्यक्त कीजिए, तब आप अपने ढंग से इस कविता को, अकाल और उसके बाद कविता को अपने मौलिक ढंग से आपने जिस प्रकार समझा है उसी प्रकार आप लिख सकते हैं। तो इस कविता के द्वारा आपने प्राप्त कर लिया होगा कि ये कविता हमें क्या संदेशा देती है अथवा किससे यह संबंधित है, इस कविता में के केंद्र में मुख्य कौन सी बात है, यही समझना हमारा मुख्य विचार है अथवा तो मुख्य बात जुड़ी हुई रहती है कि इस कविता के द्वारा हमें क्या प्राप्त करना है और लेखक ने भी इस कविता के द्वारा हमें क्या संदेशा दिया है, यही हम इस कविता में प्राप्त करते हैं और इसके द्वारा हम आगे बढ़ते हैं। तो ये प्रथम ये द्वितीय प्रश्न पत्र में हम मुख्य विषय के विद्यार्थी और गौण विषय के विद्यार्थी दोनों इस एक ही मुद्दे को, एक ही कविता को पढ़ सकते हैं और उसका अपने ढंग से उसका आंसर देख सक, देख सकते हैं। तो ये कविता के द्वारा आपने प्राप्त किया होगा, आपको समझ में आया होगा कि अकाल और उसके बाद कविता में नागार्जुन ने क्या संदेशा दिया है अथवा तो अपने अनुभव के द्वारा लेखक हमें क्या सीख देता है, हमें क्या प्रेरणा प्राप्त कर, करनी है, यही मुख्य बात जुड़ी हुई है। तो विद्यार्थी मित्रों, अब हम फिर नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे। धन्यवाद।
स्वाध्यायः परमं तपः।